Hello everyone, मैं हूँ जैश राजगूर और स्वागत है आप सभी का इस नए इंट्रस्टिंग यूटीब वीडियो में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 12 का एकोनोमेक्स नियू सिलिबिस और ये है चाप्टर नमबर 4 का लेक्चर नमबर 2 जी हाँ दोस्तों सप्लाइ अनलेसिस पढ़ रहे हैं अगर आप इस चानल पर नए है तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईए क्योंकि यहाँ आपको लगाता है ऐसे ही इन्फरमेटिव वीडियो मिलते रहेंगे साथ ही साथ दोस्तों आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपके धेर सारे PDF नोट्स इंतजार कर रहे हैं जी हाँ जरूर जॉइन कीजिए Sky Education Official टेलिग्राम चैनल और description में लिंक है हमारे superstar batch का जो current year का free batch है for commerce and art students तो जरूर जरूर digitally अपना प्यार बढ़करा रखिए आपके लिए सारा free content available है प्लेलिस को जरूर चेक आउट कीजिएगा चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों जब बात करते हैं supply की तो याद रखिए the quantity of a commodity which is offered for sale is called as supply जी हाँ simple भाषा में offered for sale यानि दुकानदार जो sale करने के लिए offer कर रहा है उस quantity को supply कहते है particular commodity की particular price पे particular time पर दोस्तों यहाँ पर बढ़िया सा definition दिया है Paul Samuelson जी का और Paul Samuelson जो है यह चचा हमको कह रहे हैं कुछ खास बातें जो आपको जरूर ध्यान रखनी है supply के बारे में वो कहते हैं that supply refers to the relation between market prices and the amount of goods that producers are willing to supply यह रिष्टा है रिष्टा क्या कहलाता है किसका रिष्टा है तो याद रखिए रिष्टा है market price का और goods का जो producer बेचने के लिए तयार है उस particular दाम पर उसी को supply कहते हैं दोस्तों कहते हैं supply refers to the quantity of commodity that a seller is willing to and able to offer for sale willing to and able to offer, willing to and able to offer, willing to and able to offer for sale तो कुल मिला करके supply वो है जो हम बेचने के लिए रखते हैं एक particular price पर वो commodity है किसी का particular commodity की quantity है जो हम बेचने के लिए ready है at a particular price at a particular दाम तो दोस्तों उमीद करता हूँ supply आप समझ गए होंगे यहाँ पर एक बजबरतस्ता उधारन भी दिया है कि 4000 kg यहाँ पर चावल उपलब्ध है farmer के पास जिसमें से 40 रुपए प्रती kg पर 1000 kg देने के लिए तयार है sale करने के लिए तयार है तो यह जो 1000 kg है वो उसकी actual supply है बाकी का उसका stock है उमीद करता हूँ यह एक्जामल के जरी आपको clear हो गया होगा क्या है supply आज जो दोस्तों हम concept पढ़ने वाले हैं वो है supply का schedule जी हाँ बड़ा ही आसान सा बड़ा ही simple सा supply schedule हम पढ़ने वाले हैं उसी तरह यहाँ पर भी कुछ चीज़ें आपको दमाग में fit कर लेनी है और supply का force आप आसानी से समझ जाएंगे यहाँ पर बहुत ही simple है प्राइज उपर तो supply भी उपर प्राइज नीचे प्राइज नीचे जी हाँ दोस्तों प्राइज उपर तो supply उपर प्राइज नीचे तो supply नीचे simple सा concept, simple सी theory एक producer का behavior एक producer का angle की प्राइज ज्यादा मिलेगा तो अपन supply ज्यादा करेगा ज्यादा बेचेगा प्राइज कम मिलेगा तो supply भी कम करेगा यही simple से आसान से solution के उपर आपको पूरा lecture समझना है पूरा चाक्टर समझना है supply schedule is a tabular representation ठीक है, आज हम दो tabular representation देखने वाले है price और quantity supplied के बीच का मंत्र दोनों में same ही रहने वाला है price उपर तो supply उपर और price नीचे तो supply नीचे, चलिए इसी मंत्र को लेकर के आगे चलते हैं सबसे पहले supply की schedule यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले आपके सामने है individual supply schedule जिसमें होता है one producer, एक दुकांदार एक बेचने वाला का आप जब schedule पढ़ेंगे तो वहोगा about one person supply, one producer supply और दूसरी तरफ बात करें market supply की market supply का schedule में all producers होते हैं बहुत सारे दुकांदार, बहुत सारे बेचने वाले सिंपल सी बात है individual demand, market demand हमने पढ़ा था एक की demand, individual demand अनेक की demand, market demand यहाँ पर एक की supply मतलब individual supply और अनेक producers की supply जो होती है, उसे market supply कहा जाता है चलिए, एक एक करके दोनों ही concept जो है, वो आसानी से चमज लेते हैं, हाला कि हम concept के बारे में clarity जो मैं दिया, वही है price उपर तो supply, उपर price मीचे तो supply नीचे, चलिए नजर डालते हैं individual supply के schedule पर यह जो डबबा है, आपके text loop में दिया हुआ है, और यह डबबा क्या कहलाता है यह बताता है, price एक कॉलम, एक कॉलम supply का, यहां आप ध्यान से अगर देखें हैं, तो 10 रुपए price है, 100 किलो supply है 10 रुपए price, 100 किलो supply 10 रुपए price, 100 किलो supply 10 रुपए price, 100 किलो supply बनता है, बच्छी वामा है, देखिए जिस तरह से slowly and steadily supply का, आप देखते हैं बढ़ोतरी हो रही है, कब हो रही है जब price में बढ़ोतरी हो रही है 10 से price, 20 हो गया, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50 जैसे जैसे price बढ़ा वैसे वैसे आप देखिए supply increase हो रहा है जब 50 रुपए price है तो 500 किलो supply है इससे साबित क्या होता है साबित यही होता है कि जब price उपर तो supply उपर price उपर, supply उपर comment करना नीचे समझ में आया क्या, मगज में आया क्या, बड़ी simple बात price उपर, supply उपर price नीचे, supply नीचे एक producer का behavior यही कहता है कि जब सस्ता है तो मैं कम supply करूँगा और जब मेहंगा है तो मैं ज़्यादा supply करूँगा मुझे ज़्यादा मुनाफ़ा होगा simple सी बात है this table explains the functional relationship between price and quantity supplied lower the price, lower the quantity of commodity supplied simple, price कम है तो supply भी lower ही है कम ही है at the lowest price of rupees 10 supply is also lowest at 100 kg and at the highest price of 50 quantity supplied is highest that is 500 kg तो उमीद करता हूँ यह पहला schedule आपको समझाओगा इसी के आधार पर बना देते हैं diagram और diagram की बात करें न तो high और बहनो मैं आपको बता दूँ कि भाई हमने एक demand का diagram बनाया था कुछ इस प्रकार से DD को बनाते थे हम it was sloping downwards from left to right लेकिन अब हाई हो और बहनो हम क्या बना रहे हैं supply का diagram बना रहे हैं supply का diagram जो है वो एक line है उपर यह है upwards from left to right आप देखिए 10 रुपे पे 100 kg 20 रुपे पे 200 30 रुपे पे आप देखिए 300 40 रुपे पे भाईया 400 है 50 पे है 500 जब इन सभी points को हम जोड देते हैं तो line बन जाती है एक दम उपर सीधी line इसी line को हम कहते हैं हमारी supply curve which goes upwards from left to right yes quantity supplied is shown in the x-axis and price on the y-axis supply curve ss slopes upwards from left to right philips के लिए याद रखिएगा कि supply curve उपर की तरफ जाता है क्योंकि मंत्र बहुत simple है price ज्यादा तो supply ज्यादा price कम तो supply कम yes this shows philips के लिए direct relationship between price and quantity supplied अगर आपको याद है price और demand का रिष्टा कैसा था भाई inverse relation था और यहाँ पर price और supply का relation कैसा है direct relation है वहाँ inverse था price उपर तो demand नीचे लेकिन यहाँ direct relation है price उपर तो supply भी उपर price नीचे तो supply भी नीचे उमीद करता हूँ दोस्तों आसानी से आप समझ गए होंगे यह individual supply का schedule आप बात करते हैं market supply की और यहाँ पर आसान सा concept यहाँ पर बहुत सारे हैं suppliers हैं बहुत सारे market supply में all producers यहाँ आप देख सकते हैं पहला कॉलम है price का आखरी कॉलम है market supply का यह आखरी कॉलम बनता कैसे है तो यह seller A, seller B और seller C के total से बनता है यानि A plus B plus C से बनता है market demand में भी ऐसा ही हम करते थे यहाँ देखिए 10 रुपे price है तो A जो है भीया यह 100 kg supply कर रहा है B 200 kg सप्लाइ कर रहा है C 300 kg सप्लाइ कर रहा है तो 10 रुपे पे market की सप्लाइ कितनी है A plus B plus C तो यह आ गया यहाँ पर 10 रुपे पे 600 kg सप्लाइ market सप्लाइ कितना है 10 रुपे पे 600 kg है दोस्तों similarly अगर आप देखिए price जैसे जैसे बढ़ता है 50 रुपे पे A कितना सप्लाइ कर रहा है 500 B कितना कर रहा है 600 और C कितना सप्लाइ कर रहा है 700 इनको जोड जब हम देते हैं तो 500 plus 600 plus यहाँ पर 700 will lead to 1800 kg का सप्लाइ कितना सप्लाइ 1800 kg का सप्लाइ आप देख सकते हैं same to same concept है price उपर तो supply उपर price नीचे तो supply नीचे camp hit, mamla hit, answer super hit जब कम price है तो supply कम हो रहा है जब ज्यादा price है तो supply ज्यादा हो रहा है और इसलिए market के supply के बारे में भी यहाँ पर वही बाते बताई गई है कि जैसे जैसे A, B और C देखते हैं कि भाव बढ़ता है तो 50 रुपे पे उनका जो supply है वो 1800 केजी हो जाता है सबसे ज्यादा हो जाता है उमीद करता हूँ आसान सा market supply का schedule आपको समझाओगा डाइगराम एकदम सेम ही है कोई भी फरक नहीं आप देख सकते हैं आपर supply curve it slopes upwards from left to right नीचे X-axis में quantity है और Y-axis में price है एक ही बात SS slopes upwards from left to right indicating once again direct relationship between price and quantity supplied उमीद करता हूँ दोस्तों आज का आसान सा concept individual supply और market supply का आपको समझ में आ गया होगा याद सिर्फ आपको इतना ही रखना है कि यार price उपर supply उपर price नीचे supply नीचे और comment भी नीचे ही करना कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना share करना अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक और channel पर अपना प्यार बरकरा रखना हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया thank you very much do like, share and subscribe